बाँआवह स्टूडेंट आज हम पढ़ेंगे तिर्कोड मेंती अनुपात यह तिरकोड मेंती अनुपात होते क्या है इन्हें हम कैसे सॉल करते हैं, आज के इस वीडियो में हम पूरा detail में जानेंगे और आप से एक request है कि आप इस वीडियो को last तक देखिएगा चलिए student हम question के तुरू समझते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कि यह exercise 8.1 है इसमें हम यह 3 number का question करेंगे तो question क्या student कि sign a is equal to 3 upon 4 है तो cause है और 10 a का मान परिकलित कीजिए यह जो हमारे cause है और 10 a है यही हमारे तिरकोड में अनपात होते हैं student आपको पता होगा कि तिरकोड में अनपात हमारे 6 होते हैं यानि कि sign theta या sign a cause 10 a जो भी हम code लगा देते हैं यही हमारे तिरकोड में अनपात होते हैं हम इनका मान कैसे निकालेंगे आज के इस वीडियो में हम पूरा जानेंगे तो हम यह question लेते हैं question के थुरू समझेंगे यह हमारा question है sign a is equal to 3 upon 4 cause और 10 a का हमको मान निकालना है तो हमारा question क्या है question था हमारा sign a is equal to 3 upon 4 तो एक हम triangle बना लेंगे यानि कि एक तिर्भूज बनाएंगे यह एक तिर्भूज बनाया और इसका मान दिया a, b, c यह सम कोड तिर्भूज है यह हमने एक कोड माना जो की है a कोड मानने से हमें पता चल जाता है student की कौन हमारा लंब होगा कौन करड होगी बुजा और कौन आधार होगी तो जब कोड मानेंगे तो यह सामने की जो बुजा होते है वो हमारी लंब हो जाती है और यह तिर्यक जो बुजा होते है वो हमारी करड हो जाते और जो 36 पर होते यह हमारी आधार हो जाएगी तो अब हम देखते हैं यह हमको एक सूत्र पता होगा आपको बहुत सारे सूत्र याद करने जरूरन नहीं बस यह आप याद कर लिजिए आपके यह कोश्चन आसानी से हो जाएंगे क्या होगा लाल बटे कक्का यानि की यह साइन थीटा अगर पूचा जाए तो लम बटे कर कॉस्च थीटा पूचा जाए तो लम बटे आधार और यह होगा आधार लाल यह लाल यानि की लाल बटे कक्का अगर आप से साइन थीटा पूचा जाए तो लम बटे कर कॉस्च थीटा पूचा जाए तो आधार बटे कर और तैन थीटा पूचा जाए तो यह लम बटे आधार होगा तो यहाँ पर है sin A sin A या थीटा कुछ भी हो जकता है तो code यहाँ पर है A तो हमारा क्या होगा sin हमारा यह आएगा तो लंब अट्टे हो जाएगा कड़ और लंब है हमारा यह तो हो जाएगा यह 3 और लंब अट्टे कड़ होगा तो कड़ हमारा है चार अब हमको निकालना क्या है आधार तो आपको पाइथा गोरस्पर में पता होगी वो होती है कड का स्कॉर is equal to लंब का स्कॉर प्लस आधार का स्कॉर यह होती है हमारी पाइथा गोरस्पर में तो हमको दो मान दिये हैं लंब दे रखा है और कड़ दे रखा है आधार निकलना है हमको ये आधार निकलना है तो हम इनकी वैलू पूट कर देंगे कड़ है हमारा चार का स्क्वार हो जाएगा लंब हमारा तीन तीन का स्क्वार हो जाएगा और आधार तो हमको निकालना ही है तो यह हो जाएगा 16 और यह हो जाएगा 9 प्लस A स्क्वाइर हो जाएगा आगे देखते हैं student अब यह जो 9 है इसको हम दूसरी साइड ले आएंगे तो हो जाएगा 16 माइनिस 9 बराबर A स्क्वाइर अब 16 में से हम 9 घटा देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 7 और यह A स्क्वाइर इसक्वाइर है इस साइड ले आएंगे तो यह रूट हो जाएगा तो A is equal to under root 7 हो जाएगा यह हमारा आधार निकलाया है 16 में से 9 घटेगा इतना 7 बचेगा और यह जो स्क्वाइर है इसको इस साइड ले आएंगे तो under root हो जाएगा तो यह हमारी value क्या गई under root 7 अब हमसे पूछा क्या गया था question एक बार फिर से देखते हैं यह हमारा question है cos A और 10 A की value बतानी है यह cos A और 10 A की value होगी क्या तो चलिए आगे करते हैं लिखेंगे cos A बराबर अब आप यहां से देखेंगे student cos A बराबर क्या होता यह sign और यह cos cos A बराबर आधहार बटे करड यानि की यह लिखेंगे हम आधहार बटे करड यह इतना हो जाएगा आगे solve करेंगे तो अब देखते हैं इसमें की आधहार क्या है और करड क्या है आधहार है 7 under root 7 करड क्या है 4 यहीं हमारे cos A की value हो जाएगी अब दूसरा पूछा गया था student की 10 A की value बताओ तो ऐसे ही हम 10 A बराबर क्या हो जाएगा लाल बटे कक्का में देखेंगे आधार हो जाएगा अब देखेंगे इसे तिरभुज में की लंब काउंस है आधार काउंस है तो लंब हमारा है 3 आधार है root 7 तो यह 3 upon root 7 यहीं हमारे दोनों तिरखोड में अनपात के मान होंगे अगर परसंद आया है तो लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा ताकि आने वाली मेरी निव वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले देख सके तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बै